Hello all my dear student, welcome to बेटा our YouTube channel and application accounts by Hemal sir. मैं Hemal Sir आप सभी बच्चों का तहे दिल से स्वागत करता हूँ। बेटा आज से अभी अपनी TYBCom या तो BAF, अगर बीएमएस आपने अगर कुछ भी लिया रहेगा वहाँ पर अगर Investment Accounting करके रहेगा जो कि ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थर्टीन अपना, तो वहाँ पर बेटा सेम टू सेम यही टॉपिक यही सम आएगा। हालांकि मैं स्टार्टिंग डायरेक्ट फोर्थ चैप्टर से कर रहा हूँ, आपको कोई थर्ड चैप्टर रहेगा, BAF वाले को, बीएमएस वाले को, सबको अलग अलग चैप्टर का नाम तो अलग अलग रहेगा, किसी को स्टार्टिंग में रहेगा, किसी को एंड में रहेगा। Investment Accounting जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर चैप्टर आपका करता है, पंद्रह मार्क का सम आएगा, पंद्रह में से पंद्रह आप इजीली ला सकते हो। तो चलो बेटा स्टार्ट करते हैं बेटा Investment Accounting. तो सबसे पहले सर समझते Investment Accounting मतलब हम कहीं पे पैसा क्या करें, इन्वेस्ट कर रहे। तो जाहिर सी बात है सर मैंने कहीं पे पैसा इन्वेस्ट किया तो वहां से क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा। सर इन्वेस्ट किस में करेंगे बेटा, डिबेंचर में कर सकते हैं, बॉन्ड में कर सकते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में कर सकते हैं। तो वहां से अपने को क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा। तो सर जैसा पैसा मैंने इन्वेस्ट किया वैसा इंटरेस्ट मिलना चालू होगा नहीं, उसके लिए टाइम लगेगा। हालांकि पैसा तुमने इन्वेस्ट किया एक दिन हो गया इंटरेस्ट मिलेगा, दूसरा मिलेगा नहीं। हम समझते हैं कि एक दिन का भी इंटरेस्ट रहता है, ऐसे करके छः महीना है तो छः महीना मतलब 180 डेज, 180 डेज मतलब एक एक दिन का भी अपने पास इंटरेस्ट होता है। तो उसी इंटरेस्ट को बोला जाता है बेटा अक्रूड इंटरेस्ट। अक्रूड का मतलब होता है बेटा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट। तो सबसे पहले समझते हैं बेटा यहाँ पर हमें बेसिकली जो समझना है बेटा यही समझना है, ex interest effect on ex interest cum interest price, ये दोनों आपने समझ लिया, एक्स इंटरेस्ट क्या होता है, कम इंटरेस्ट क्या होता है, तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। बाद में बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर समझते हैं अक्रूड इंटरेस्ट। अक्रूड इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है, व्हेन सिक्योरिटी, सिक्योरिटी का मतलब कोई चीज जो तुमने परचेज के इन्वेस्टमेंट इज परचेज. इंटरेस्ट क्या होता है, accrued from the last due date up to the date of purchase need to be consider. मतलब क्या करना पड़ेगा, हमें उसको कंसीडर करना पड़ेगा। कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है। Such interest is nominal value, nominal value multiply by percentage of interest. यही फॉर्मूला यहाँ पर, इंटरेस्ट इज इक्वल टू क्या होता है, nominal value multiply by percentage of interest multiply by month of the last due date till the date of purchase. Sir ये नहीं समझ में, देखो लास्ट अपने को इंटरेस्ट मिला था थर्टी फर्स्ट दिसंबर को मिला था, एग्जाम्पल के तौर पे थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को अपने को क्या मिला था, इंटरेस्ट। हम जो सिक्योरिटी है वो कभी परचेज करें सर फर्स्ट अप्रैल को करें, कभी परचेज करें फर्स्ट अप्रैल 2022 को करें, तो लास्ट अपने को थर्टी फर्स्ट दिसंबर मतलब दिसंबर चला गया।
जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल आया नहीं, तो अप्रैल तो अभी स्टार्ट हो रहा है, तो कितने महीने का बाकी है? Month of the last due date. Last due date क्या था? Thirty first December till the date of purchase. हम कभी परचेस करेंगे? फर्स्ट अप्रैल को करेंगे, मतलब कितना महीना हुआ? तीन महीना, थ्री अपॉइंट ट्वेल्व। समझ में आ गया कि नहीं आया? सबसे पहले जितने का इंटरेस्ट कर रहे हो, एग्जाम्पल के तौर पर हम एक लाख रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं तो एक लाख रुपया उस पर अज्यूम करके चल रहे दस टका से हमको मिलेगा, तो ten upon hundred multiply by हमको लास्ट बेटा जब भी हम परचेस कभी करें फर्स्ट अप्रैल को, तो लास्ट में उस सिक्योरिटी पे इंटरेस्ट कभी मिला था अपने को थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, तो दिसंबर चला गया, जनवरी, फरवरी, मार्च, कितना महीना मिला? तीन महीना। सम करेंगे तो आपको आ जाएगा, तो थ्री अपॉन ट्वेल्व करो, आपको ऑटोमेटिकली क्या मिल जाएगा? अभी आपको आता है थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, जीरो जीरो हटा दो तो करीब आ जाएगा <coughs> कितना आया बेटा ये टेन थाउजेंड, तो आएगा आपको टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड समथिंग क्या मिला सर मेरे को इंटरेस्ट मिला। ये जो इंटरेस्ट का अमाउंट आ गया टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ऐसे ही अभी सर लास्ट अगर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर होता, अगर यहाँ पर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को मिला होता तो कैसे आता? नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च, तो कितना महीना आता? पाँच महीना आता। ऐसे हम काउंट करेंगे। आगे बढ़ते हैं बेटा, ये बहुत ही सिंपल का फॉर्मूला इंटरेस्ट का, कुछ आपको मेरे को लगता नहीं समझाने जैसा। अभी मेन जो चीज़ है एक्स इंटरेस्ट और कम इंटरेस्ट, ये दो चीज़ें यहाँ पर समझाने वाली है, एक्स इंटरेस्ट और कम इंटरेस्ट। उसके पहले एक सिंपल सा समझते हैं बेटा, सॉरी एक्स इंटरेस्ट ये हो गया और यहाँ पर कम इंटरेस्ट। एक्स इंटरेस्ट का मतलब होता है उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं, एक्स का मतलब होता है एक्सक्लूड। एक्स का मतलब क्या होता है सर? एक्सक्लूड। और कम का मतलब होता है इंक्लूड। कम का मतलब क्या होता है? इंक्लूड। बेटा सिंपल सा, एक्स मतलब उसके अंदर पैसा इंटरेस्ट का इंक्लूड नहीं है, कम मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है। मतलब तुम अगर खरीद रहे हो एक लाख रुपए का सिक्योरिटी मैंने खरीदा, एक लाख रुपए का सिक्योरिटी खरीदा ना, तो मेरे को उसको कितना पैसा पे करना पड़ेगा? एक लाख रुपया प्लस जो अक्रूड इंटरेस्ट था ढाई हज़ार रुपया, तो टोटल मेरे को उसको कितना एक लाख दो हज़ार पाँच सौ रुपया पे करना पड़ेगा। किसका? क्योंकि ये जो इंटरेस्ट हो तीन महीना का तो उसका इंटरेस्ट है ना, हमने जब भी परचेस किया तभी से हमारा होगा, तो इतना पैसा पे। तो जो एक्स इंटरेस्ट का मतलब होता है बेटा, एक्स इंटरेस्ट का मतलब होता है ये वाला अमाउंट, एक्स इंटरेस्ट मतलब होता है एक लाख, जिसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं है। एक्स इंटरेस्ट मतलब एक लाख रुपया, कम इंटरेस्ट मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है, तो उसको क्या बोला जाएगा? कम इंटरेस्ट, मतलब उसके अंदर ऑटोमेटिकली इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है। सर दोनों में डिफरेंस क्या है? करना कुछ नहीं, अपने को पता होना चाहिए। हमें तो बेटा Ex Interest Price ही लेते हैं, कभी कम आ गया तो आपको पता होना चाहिए कि कम इंटरेस्ट है, मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है तो इंटरेस्ट का पैसा माइनस कर दो। मतलब एक लाख आया, एक लाख पाँच हज़ार, एक लाख दो हज़ार पाँच सौ दे रहे, उसमें से इंटरेस्ट ढाई हज़ार माइनस कर दो तो कितना आ जाएगा, एक लाख रुपये आ जाएगा। तो हमें हमेशा Ex Interest Price ही लेना होता है। तो आपको पता होना चाहिए Ex Interest Price मतलब इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं है, कम मतलब इंक्लूड है, इंक्लूड है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एक्सक्लूड करना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पर बहुत ही सिंपल सा formula, ex interest price is equal to क्या होता है, cost of investment. Ex interest price is equal to क्या होता है, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट। और टोटल, टोटल कितना पैसा पे करेंगे, Ex Interest Price, जैसे मैंने बताया ex interest price plus accrued interest on a purchase. समझ में आ गया बच्चा के नहीं आया? यहाँ पर सिंपल से, when a security is purchase on the any date after the due date the price may be the either, क्या लिखा है बेटा, इंक्लूडेड, uh, मतलब आइदर द एक्सक्लूडेड और इंक्लूड, मतलब प्राइस उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड रहेगा या तो एक्सक्लूड रहेगा। Such accrued interest if the price is only toward the cost of investment. Price क्या है, जो भी प्राइस है कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट। देखो क्या बोल रहे हैं, if the price of only toward the cost of investment या तो एक्सक्लूडेड द अक्रूड इंटरेस्ट, मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं, एक्सक्लूडेड इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं है, इज नॉन एज क्या बोला जाएगा, Ex Interest Price. उसी को क्या बोला जाता है, Ex Interest Price बोला जाएगा। और यहाँ पर वही फॉर्मूला दिया, ex interest price is equal to क्या होता है, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट। वही चीज मैंने यहाँ पर लिखा है, ex interest price is equal to क्या होता है, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट। मतलब एक्स इंटरेस्ट मतलब कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट, टोटल पैसा कितना पे करेंगे, Ex Interest Price प्लस उसके अंदर क्या आ जाएगा, अक्रूड इंटरेस्ट। अक्रूड इंटरेस्ट जो भी आएगा वो हम क्या करेंगे, पे करेंगे। क्लियर है? तो यहाँ पर बोला है total payment by the purchase ex interest price plus क्या करना पड़ेगा हमें, अक्रूड इंटरेस्ट का पैसा पे करना पड़ेगा। अभी यहाँ पर आते कम इंटरेस्ट, कम इंटरेस्ट मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है, समझ में आ जाना चाहिए। Alternative if the price towards the cost as well as the क्या लिखा है, अक्रूड इंटरेस्ट। प्राइस तो है, कॉस्ट भी है, साथ में उसके अलावा अक्रूड इंटरेस्ट भी है, तो उसे क्या बोला जाएगा, Cum Interest Price बोला जाएगा। क्लियर है? तो हम कितना पैसा पे करेंगे, टोटल पेमेंट बाय द क्या लिखा जाएगा, Cum Interest Price. ये कितना पैसा पे करेंगे हम उसको, Cum Interest Price परचेज, मतलब हम जितना पैसा क्या करेंगे, टोटल पेमेंट, ये जो डायरेक्ट Cum Interest Price वाला पैसा था उतना पैसा हम क्या करेंगे, पे करेंगे। तो कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कैसे मिलेगा सर, सिंपल है, Cum Interest Price में से अक्रूड इंटरेस्ट को माइनस कर दो। मतलब हमने डायरेक्टली कितना पे कर दिया, एक लाख दो हज़ार पाँच सौ रुपये पे कर दिया, ये मेरे लिए टोटल पेमेंट। पर अपने को पता तो चलना चाहिए कम टोटल कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना। तो यहाँ पर अक्रूड इंटरेस्ट अपने पास ढाई हज़ार था और अपने पास Cum Interest Price एक लाख दो हज़ार तो हमने कितना पैसा है, एक लाख रुपया है। ये अपने लिए क्या आ गया, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना आ गया बच्चे लोग, एक लाख रुपए का आ गया। Clear. The total payment by the purchase, इसका बोला जाएगा Cum Interest Price, मतलब जितना पैसा उसने क्या किया, पेमेंट किया, Cum Interest Price पे क्या किया उसने, परचेज किया। Accrued interest is this case purchase by the क्या लिखा है, purchaser are belong to them, मतलब उसके अलग उसके अंदर ही इसके अंदर क्या है, इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है। The purchase kept back the accrued interest since the price of accrued interest is a capital receipt. The redeem ये जानते हो, इन्वेस्ट करना नहीं है। Cum Interest Price लेस क्या लिखा जाएगा, accrued interest is equal to क्या मिला है, कॉस्ट ऑफ। यही फॉर्मूला मैंने यहाँ पर लिखा है। देखो cum interest price, cum interest price less less accrued interest is equal to क्या मिलेगा, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट अपने को मिल जाएगा। क्लियर है, आपको पता होना चाहिए सर, समझ में आ गया। कम इंटरेस्ट का मतलब होता है उसके अंदर इंक्लूड है। देखो एक और बार सिंपल स्वीट में मैं आपको बता देता हूँ। देखो सबसे पहला होता है एक्स इंटरेस्ट और दूसरा होता है बेटा कम इंटरेस्ट। एक्स का मतलब होता है उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं है। जैसे इंटरेस्ट, इंटरेस्ट है तो इसके अंदर बेटा एक्स इंटरेस्ट में इंक्लूड नहीं है, कम इंटरेस्ट में इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है। क्लियर है। हम पैसा कितना पे करेंगे तो यहाँ पर आएगा देखो cost of investment, cost of investment ex interest में क्या होता है, यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट प्लस क्या करना पड़ेगा हमें, इंटरेस्ट का पैसा क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट मतलब हमें इंटरेस्ट का पैसा और साथ में क्या करना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट का पैसा और इंटरेस्ट का पैसा दोनों का पे करना पड़ेगा। और Cum Interest Price में क्या होता है, ये जो अपना कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट होता है ना, यही क्या होता है अपने को अमाउंट पे करना होता है। क्या होता है, यही अमाउंट क्या करना होता है, अमाउंट क्या करना होता है अपने को पे करना होता है। मतलब इसके अंदर क्या होता है, ऑलरेडी इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है और यहाँ पर इंटरेस्ट नहीं है तो इंटरेस्ट का पैसा ऐड करके देना पड़ेगा। क्लियर है, डन। और यहाँ पर तो सिंपल है, तो अपने को जो भी अपना रहेगा cost of investment is equal to क्या रहेगा sir, ex interest price, ex interest price. Clear है। और यहाँ पर अपने को अगर कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट फाइंड करना रहेगा, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट माइनस क्या करना पड़ेगा, अक्रूड इंटरेस्ट करेंगे तो अपने को क्या आएगा, टोटल अपने इन्वेस्टमेंट का क्या आ जाएगा, वैल्यू अपने को क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। क्लियर है। बस इतना है। एक्स इंटरेस्ट मतलब इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं है, कम इंटरेस्ट मतलब इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है। Ex Interest Price आया तो अपने को इंटरेस्ट ऐड करके पैसा पे करना पड़ेगा, कम इंटरेस्ट आया तो इंटरेस्ट जो पैसा पे किया वही हमें इंटरेस्ट अलग से फाइंड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर बेटा समझ में आ गया रहेगा आपको। कुछ जर्नल एंट्री, आठों की आठ जर्नल एंट्री आपको सबसे पहले पता होना चाहिए। देखो Purchase investment of ex interest price. आप लोग बताओ एक्स इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है? इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं है। तो सर हमें Ex Interest Price बोला मतलब ये जो अपने लिए कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट है यही होगा ना? हाँ यस बच्चा, Ex Interest Price मतलब अपने लिए क्या होता है बच्चा, ये इन्वेस्टमेंट, हमने इतना पैसा क्या किया, इन्वेस्ट किया एक्स इंटरेस्ट। कम इंटरेस्ट का मतलब होता है हमने टोटल इतना पैसा क्या करके रखा है, पे कर दिया। कम इंटरेस्ट मतलब उसके अंदर इन्वेस्टमेंट का पैसा भी आ गया और इंटरेस्ट का पैसा भी आ गया। कोई भी चीज़ परचेज करेंगे, परचेज इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट परचेज करेंगे तो अपने पास क्या आएगा, इन्वेस्टमेंट आएगा, इंटरेस्ट आएगा, बदले में पैसा जाएगा। Purchase investment at come interest, same ही, दोनों सेम है, इन्वेस्टमेंट आएगा, इंटरेस्ट आएगा, बदले में पैसा जाएगा। फर्क इतना, एक्स इंटरेस्ट मतलब कौन सा वाला अमाउंट, इन्वेस्टमेंट वाला। एक्स इंटरेस्ट मतलब इन्वेस्टमेंट वाला अमाउंट। कम इंटरेस्ट मतलब कौन सा अमाउंट जो हम पैसा पे करते हैं। कम इंटरेस्ट मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है। कम इंटरेस्ट मतलब क्या होता है, इन्वेस्टमेंट प्लस क्या होता है इसके अंदर, इंटरेस्ट। क्लियर है? और जो ex interest price is equal to क्या होता है अपना, cost of investment. Cost of क्या होता है, इन्वेस्टमेंट। ये अपने लिए क्या हो गया, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट हो गया। क्लियर है, डन। आगे बढ़ते सेल। देखो परचेस करते समय कुछ लोचा लफड़ा नहीं है, अपन सेल्स करते समय याद रखना लोचा लफड़ा सब है, प्रॉफिट निकालना पड़ेगा, लॉस निकालना पड़ेगा, सभी है। क्लियर है? तो अभी यहाँ पर आते देखो, आ, ये रहा sale of investment at ex interest और sale of investment at a come. Sale करेंगे तो देखो परचेस करे थे, परचेस किया तो इन्वेस्टमेंट आ रहा था, इंटरेस्ट आएगा। सेल करेंगे तो जाहिर सी बात है इन्वेस्टमेंट जाएगा, इंटरेस्ट जाएगा, बदले में क्या आएगा, पैसा आएगा। तो यहाँ पर भी सेल है, sale sale investment at ex interest, sale investment same है। सेल करके पैसा आएगा, बदले में क्या जाएगा, इन्वेस्टमेंट जाएगा, इंटरेस्ट जाएगा। अभी देखो एक्स इंटरेस्ट मतलब क्या होता है, डायरेक्ट ये जो इन्वेस्टमेंट का वैल्यू, एक्स इंटरेस्ट मतलब ये वाला वैल्यू, हम कितना पैसा डायरेक्ट उसके अंदर क्या होता है, ex interest is equal to, अभी हमने लिखा ये अपने लिए क्या होता है, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट है। अपने को इतना पैसा क्या हो रहा है, ये डायरेक्ट अमाउंट दिया गया है, मतलब हमें इंटरेस्ट का पैसा जोड़ के उसके साथ लेंगे। कम इंटरेस्ट मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा ऑलरेडी है, कम इंटरेस्ट मतलब ये वाला, मतलब इन्वेस्टमेंट प्लस क्या रहेगा, इंटरेस्ट। बेटा समझ में आ रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूँ? कम इंटरेस्ट मतलब दोनों है, उसके अंदर इन्वेस्टमेंट भी आ गया, इंटरेस्ट भी आ गया। क्लियर है? ये आ गया अपने लिए। चलो ये भी डन है। अभी देखो आपको पता होना चाहिए प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा। प्रॉफिट कभी होगा जब सेलिंग प्राइस क्या रहेगी, ज़्यादा रहेगी और कॉस्ट प्राइस कम रहेगी। एग्जाम्पल के तौर पे अपने को प्रॉफिट कभी होगा जब हमने एक लाख दस हज़ार में बेचा और कॉस्ट कितना था, एक लाख दो हज़ार पाँच सौ, तो अपने को कितना होगा, साढ़े सात हज़ार का प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट होगा तो याद रखना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्या हो जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्या हो जाता है, क्रेडिट हो जाएगा। और डेबिट में किसका नाम आएगा, इन्वेस्टमेंट। समझ में आ रहा है बेटा? प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, देखो इतना है प्रॉफिट प्रॉफिट प्रॉफिट, देखो debit all expenses and losses, तो लॉस आया तो कहां पर आता है, डेबिट, प्रॉफिट आएगा तो क्या आ जाएगा, क्रेडिट। तो कौन सा अकाउंट डेबिट होगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। कौन सा अकाउंट होगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। जैसे लॉस आया, loss on cost of investment, loss आया तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कहाँ चला जाएगा, डेबिट चला जाएगा। और प्रॉफिट आया तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कहाँ चला जाएगा, क्रेडिट। सर अपने को यहाँ पर प्रॉफिट कभी होगा जब सेलिंग प्राइस ज़्यादा रहेगा, कॉस्ट प्राइस कम रहेगा। और जब लॉस कभी होगा, लॉस इज इक्वल टू क्या होगा sir, cost price less selling sales price, मतलब कॉस्ट प्राइस क्या रहेगा, कम रहेगा, selling price, cost price sorry ज़्यादा रहेगा सेलिंग। एग्जाम्पल के तौर पर कॉस्ट प्राइस अपना था एक लाख दो हज़ार पाँच सौ और हम एक लाख रुपए में बेच रहे हैं, अपना एक लाख दो हज़ार पाँच सौ में खरीदा था और एक लाख में बेच रहे हैं, मतलब ढाई हज़ार का क्या हो जाएगा अपने को लॉस हो जाएगा। क्लियर है बेटा, डन। लॉस आया profit and loss account debit, अगर प्रॉफिट आया तो profit and loss account credit, debit credit में इन्वेस्टमेंट का नाम आ जाएगा। अभी पता कैसे चलेगा अपने को प्रॉफिट हो रहा है लॉस हो रहा है, तो एक फॉर्मूला, ये फॉर्मूला याद रखना, ये फॉर्मूला याद रखना, याद रखना बेटा, मतलब याद होना चाहिए। Cost price is equal to number of security sold, number of कितना सिक्योरिटी तुम बेच रहे हो upon number of total security. Example के तौर पे नंबर ऑफ सिक्योरिटी सोल्ड मतलब मैं करीब सौ सिक्योरिटी सेल कर रहा हूँ और मेरे पास कितना सिक्योरिटी है, मेरे पास अगर पकड़ के चलो मैं 200 सिक्योरिटी, 200 में से 100 सेल कराऊँ, multiply by number of security sold upon में टोटल नंबर ऑफ सिक्योरिटी 100 सेल कराओ upon multiply total cost of investment on the date of sale. मेरे पास टोटल इन्वेस्टमेंट कितना है, मतलब जो सेल कर दिया वो पिछला सेल किया वो नहीं, टोटल टोटल मेरे पास कितना है। एग्जाम्पल है टोटल मेरे पास है एक लाख रुपए का, तो करना कुछ नहीं है, zero zero minus zero zero minus two one ज़ा टू फाइव ज़ा, तो अपने पास वैल्यू कितना आ जाएगा सर, पचास हज़ार रुपये का अपने पास क्या आ जाएगा, ये आ गया। अभी पचास हज़ार का है, अगर हमने फिफ्टी थ्री में बेचा तो मेरे को प्रॉफिट हो जाएगा, पचास का है, फोर्टी नाइन में बेचा तो मेरे को क्या हो जाएगा, ये लॉस हो जाएगा, और फिफ्टी थ्री में बेचा तो मेरे को क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। ये फॉर्मूला याद रखना, क्लियर है। इंटरेस्ट रिसीव, इंटरेस्ट मतलब पैसा आएगा तो पैसा आएगा तो बैंक अकाउंट डेबिट टू किसका नाम आ जाएगा, इंटरेस्ट अकाउंट का ना, वो इंटरेस्ट ड्यू था, ये रिसीव हो रहा है।
अक्रूड, देखो अभी अक्रूड इंटरेस्ट मतलब इंटरेस्ट का पैसा मिलना बाकी है। Accrued interest as a year ended, तो accrued interest account debit to किसका नाम आ जाएगा, इंटरेस्ट अकाउंट का नाम आपको आ जाएगा। क्लियर है बेटा? रिसीव हो रहा है, रिसीव मतलब पैसा आएगा, बैंक अकाउंट डेबिट टू किसका नाम आएगा, इंटरेस्ट अकाउंट का नाम आएगा। अक्रूड या तो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, तो क्या रहेगा, accrued interest account debit to interest account का नाम आएगा। रिसीव हो रहा है, रिसीव मतलब पैसा आएगा, पैसा नहीं आएगा, अक्रूड है तो अक्रूड मतलब क्या आएगा, अक्रूड मतलब डेबिट साइड, आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग मतलब अनपेड, अनपेड कहाँ पर आता है, मतलब हमें पैसा लेना है। क्लियर है, पैसा लेना असेट्स होता है, assets always debit side. Accrued interest account debit to किसका नाम आएगा, इंटरेस्ट का नाम यहाँ पर आ जाएगा। आठ जनरल एंट्री है मेरे साथ, अगर आपने लिखी रहेगी आठों के आठों तो बहुत ही सिंपल है, समझ में आ गया रहेगा आपको। एक्स इंटरेस्ट मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं है, कम इंटरेस्ट मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड है। क्लियर है? और यहाँ पर बेटा नेक्स्ट जो अपना लेक्चर होगा, आज सम नहीं करेंगे क्योंकि ज़्यादा हो जाएगा, हम सम करेंगे। यहाँ पर बहुत ही सिंपल प्यारा सा सम मैं आपके लिए लाया हूँ धर्मेश का। और यहाँ पर देखो हमेशा सम के अंदर बता देता हूँ आपको, हमेशा पहली वर्किंग नोट रहेगी ना, वो होती है टाइमलाइन। फर्स्ट वर्किंग नोट होती है टाइमलाइन। हालांकि ये सम में टाइमलाइन का नहीं है क्योंकि बहुत सिंपल बेसिक सा सम है, इसके लिए अंदर टाइमलाइन नहीं है। पहले जो सम होता है सबसे पहली बेसिक वर्किंग नोट होती है टाइमलाइन, उसके बाद सबकी आएगी एक्स इंटरेस्ट कम, जैसे जैसे एंट्री आती जाएगी वैसे वैसे इसके अंदर आती जाएगी। डेट, ट्रांजैक्शन और मंथ, ऐसे करके एक आपको बनाना पड़ेगा तीन लाइन में, टाइमलाइन बनाना कंपलसरी है। उसके बाद जो सम की बात कर रहा हूँ बेटा कुछ इस प्रकार से है। इन द बुक्स ऑफ, जिसकी भी बुक्स रहेगी नाम, इन्वेस्टमेंट इन जो भी रहेगा ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर रहेगा तो थर्टीन परसेंट डिबेंचर रहेगा तो बॉन्ड रहेगा, इन जो भी कंपनी रहेगा for the year ended thirty first December या तो थर्टी फर्स्ट मार्च रहेगा। ड्यू डेट ऑफ इंटरेस्ट जैसे थर्टी फर्स्ट अक्टूबर या तो थर्टी फर्स्ट मार्च जो भी रहेगा वो हम यहाँ पर लिखेंगे। देखो ये जो फॉर्मेट है एक पेज पे नहीं आएगा, इसके लिए मैंने इसको थोड़ा बड़ा करना, आपके पास अगर रहेगा तो आप इसे दो पेज पे बनाना। जैसे मैं आपको दिखा सकता हूँ, मैंने रफली देखो यहाँ पर बनाया दो पेज पे, दो सामने सामने का पेज पे बनाओगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। क्लियर है? तो जैसे date, particular, working note, nominal value, interest multiply by cost. Clear है? डेट पर्टिकुलर जैसे मैंने यहाँ पर बनाया, date particular, nominal value, interest multiply by cost. ऐसे छोटा सा मतलब हाफ पेज पे बनाओगे तो भी चलेगा, एक फुल पेज बना लोगे तो भी चलेगा बेटा। क्लियर है? तो एक फॉर्मेट आपको बनाना है और याद रखना वर्किंग नोट आते जाएगी। क्लियर है? तो यहाँ पर बेटा सम मिलते हैं, समझ में आ गया रहेगा, बस इतना ही समझाना था। Ex Interest Price क्या होता है, Cum Interest Price क्या होता है, बाकी तो ऑलमोस्ट बहुत ही सिंपल है। अगर आप नेक्स्ट वीडियो देखोगे आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। और अभी तक अपने बेटा ऐप डाउनलोड नहीं किया, अकाउंट्स बाय Hemal Sir करके ऐप है, डाउनलोड कर दीजिए कर दीजिए, वहाँ पर आपको इसकी नोट्स वगैरह सारे सब्जेक्ट की आपको मिल जाएगी। Thank you so much, bye bye.